नमस्कार मैं सुचिला राइडिमरी रोज की रसोई में आपका स्वागत है दोस्तो आप सोच रहे होंगे कि घर का खाना तो एकदम ताजा, साफ, सुतरा और स्वाच होता है ये घर में बना है तो सेहत मंदी होगा ऐसा नहीं हो सकता कभी कभी घर का खाना भी आपके स्वास्तिलाब के खिलाब काम कर सकता है दोस्तो आजकर हेल्थ एक्सपर्ड भी बाहर से ओर्टर करने की बज़ाए घर का बना खाना खाने के सलाह देते है वैसे तो घर का पकावा खाना अक्सर स्वास्तवर्दग ही होता है क्योंकि हमें खाने की सामगरी, सफाई और उसी गुणवत्ता के बारे में सब पता होता है लेकिन बाहर से जो खाना आता है उसके सेल्फ लाई बढ़ाने के लिए तेल, नमक, चिकनाई और भी कई चीजों को मिलाई जाता है जिससे मुटापा, बीपी और हार्ट से समंगित बीमारियों को बढ़ावा मिलता है दोस्तों, घर के खाने में कभी कभी महत कलत हो जाता है जैसे खाने को सौधिस्ट करने के लिए हम में से कई लोग तेल, मक्खन, चीनी या मसाले का ज़्यादा इस्तिमाल कर देते है वैसे तो आप जानते ही हैंगी, कि घी मक्खन के एक ज़्यादा चमच में भारतिय मा का प्रेमी होता है इसी तरह रोजाना तलेवे, व्यंजन, चाहे घर में ही पकायों नुकसान पहुचाते है इसलिए कभी कभी आपके घर का खाना भी स्वस्त नहीं हो पाता तो दोस्तों, यह ता मेरा आज का वीडियो, मिलूँगे नेक्स वीडियो में ऐसे नहीं जानकारी के साथ तैंक्स वर वाचिंग रोज की रसोगे